इस वीडियो में बताई गई सारी जानकारी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध है। इसमें ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई है जिससे हमारे सुरक्षा बलों की गोपनीयता भंग होती है। Defence Detective सेना का सम्मान करता है और उन्हीं जानकारियों के आधार पर काम करता है जो सार्वजनिक रूप से मौजूद।
क्या शी जिनपिंग अपने सो कॉल्ड ड्रीम प्रोजेक्ट को पूरा करने के चक्कर में अपने ही देश के लोगों की बलि ले रहे हैं? क्या जिनपिंग चीन के लोगों को Pakistan में भेजकर उन्हें मौत के मुंह में धकेल रहे हैं? यह सवाल इसलिए क्योंकि Pakistan Chinese workers, Chinese engineers और Chinese डिप्लोमैट्स के लिए जहन्नुम बन चुका है। चीन से अगर कोई Pakistan जा रहा है तो उसके जिंदा लौटने के चांसेस बहुत कम हैं। एयरपोर्ट से उतरते ही वो किसी धमाके का शिकार हो सकता है, उसकी गाड़ी को आत्मघाती हमले से उड़ाया जा सकता है, काम के दौरान उसे गोली मारी जा सकती है। नमस्कार दोस्तों, Defence Detective के एक और नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो दोस्तों, Pakistan में एक और बहुत बड़ा आतंकी हमला हुआ है और इस हमले में एक बार फिर से चीन के वर्कर्स को निशाना बनाया गया है। एक बार फिर चीनी मारे गए हैं Pakistan के भीतर। और सबसे चौंकाने वाली बात तो यह है कि यह हमला Pakistan में एससीओ के समिट से केवल एक हफ्ते पहले अंजाम दिया गया है। तो आप Pakistan में सिक्योरिटी के हाल का अंदाजा आसानी से लगा सकते हैं।
शी जिनपिंग का Pakistan प्रेम चीन के लोगों पर बहुत भारी पड़ रहा है। चीन और Pakistan का प्रोजेक्ट सीपैक असल में Chinese वर्कर्स की बलि चढ़ाने का प्रोजेक्ट बन चुका है। मियां शहबाज शरीफ के Pakistan में एक बार फिर शी जिनपिंग के चीन से आए लोगों को निशाना बनाया गया है। तो खबर यह है कि Pakistan के सिटी ऑफ पीस यानी शांति के शहर कराची में Chinese सिटीजन्स का जबरदस्त स्वागत हुआ है। बीती रात करीब 11 बजे कराची के जिन्ना International airport के बिल्कुल पास एक जबरदस्त धमाका हुआ है।
कराची से आपको खबर दे रहे हैं। आम खबर के कराची एयरपोर्ट के करीब जोरदार धमाका सुना गया। इलाके में धुएं के बादल भी नजर आ रहे हैं।
ब्रेकिंग न्यूज है, कराची में जिन्ना International airport के करीब जोरदार धमाका सुना गया है। धमाके के बाद धुएं के बादल भी दिखाई दे रहे हैं और पुलिस के मुताबिक मुताबिक धमाके की नौइयत और मकाम का तयन किया जा रहा है।
और इस धमाके में किसे टारगेट किया गया? जी बिल्कुल सही, Chinese सिटीजन्स को। Karachi airport के पास हुए धमाके में चीन से Pakistan आए 3 लोग मारे गए हैं, जबकि करीब 10 के गंभीर रूप से घायल होने की खबर है।
Karachi airport के बाहर सिग्नल के करीब खुदकुश हमला हुआ। दो चीनी शहरी हलाक, रेंजर्स और पुलिस एहलकारों समेत सत्रह अफराद जख्मी हो गए।
धमाके के बाद आग भड़क उठी।
बारह गाड़ियों को नुकसान पहुंचा, सत्तर से अस्सी किलोग्राम धमाका खेज मवाद इस्तेमाल किया गया। बम डिस्पोजल स्क्वाड ने इब्तदाई रिपोर्ट तैयार कर ली।
अच्छा, पहले तो Pakistan ने इस धमाके की खबर को दबाने की भरसक कोशिश की। कोशिश ये की गई कि इस आतंकी हमले को एक हादसा साबित कर दिया जाए कि हादसा हुआ है, हमला नहीं हुआ है, लेकिन ये हो न सका। होता भी कैसे, आखिर इसमें चीन के लोग जो मारे गए थे।
Karachi airport के पास हुए इस धमाके को ऑयल टैंकर ब्लास्ट बताया जा रहा था, लेकिन Pakistan का ये झूठ ज्यादा देर तक टिक नहीं सका। चीन की गवर्नमेंट ने इस धमाके के फौरन बाद Pakistan में रहने वाले अपने नागरिकों के लिए एडवाइजरी जारी कर दी। Jinping गवर्नमेंट ने इसे आतंकी हमला बताते हुए इसकी निंदा कर डाली। तो Pakistan भला ऐसे कैसे छिपा पाता। पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने भी मजबूरी में ही सही इस धमाके को बारबरिक एक्ट करार दिया और इसके दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की बात कह डाली। Karachi में हुए धमाके में Chinese सिटीजन्स के मारे जाने की खबर ने शहबाज और आसिम मुनीर की नींदें तो उड़ा दी होंगी। रात करीब 11 बजे धमाका हुआ और शहबाज शरीफ ने सुबह करीब 10 बजे ट्वीट कर इस पर अफसोस जताया और चीन के लोगों की सुरक्षा और सख्त करने की बात कही।
अब अटैक हुआ तो पीएम शहबाज शरीफ ने कहा कि हम चीन के लोगों को और ज्यादा सुरक्षा देंगे। इसकी भी डिटेल आपको बताऊंगा, पर उससे पहले आपको एक और बात बतानी है कि जिन लोगों को टारगेट किया गया, यानी जिन Chinese को टारगेट किया गया, जिस कॉन्वॉय को टारगेट किया गया Karachi में, वो लोग हैं कौन, क्या करते थे, क्या है उनकी पहचान।
Karachi airport के पास हुए ब्लास्ट में मारे गए तीनों Chinese सिटीजन्स Karachi के port Qasim electric power company में काम करते थे। ये मैप देखिए, ये है पोर्ट कासिम पर ईपीसी का पावर प्लांट। अरब सागर में सिंधु नदी के डेल्टा के ठीक किनारे ये पावर प्लांट बना हुआ है और जिन्ना एयरपोर्ट से इस port Qasim electric power plant की दूरी तकरीबन 33 किलोमीटर है। तो Chinese वर्कर्स को लेकर एक कॉन्वॉय एयरपोर्ट जा रहा था। एन एच फाइव से एयरपोर्ट रोड में एंट्री के कुछ ही देर बाद एक रेड लाइट पर इस कॉन्वॉय को टारगेट किया गया। बताया जा रहा है कि आईईडी से भरी एक गाड़ी में हमलावर पहले से ही इस कॉन्वॉय का इंतजार कर रहे थे और जैसे ही कॉन्वॉय उनके पास से गुजरा तो हमलावरों ने विस्फोटकों से भरी अपनी गाड़ी उनकी गाड़ी से टकरा दी।
Karachi airport के करीब धमाका कैसे हुआ, बम डिस्पोजल स्क्वाड ने रिपोर्ट तैयार कर ली। रिपोर्ट के मुताबिक 70 से 80 किलोग्राम कमर्शियल धमाका खेज मवाद इस्तेमाल किया गया। हमला मेहरान कार के जरिए हुआ जिसके अंदर धमाका खेज मवाद मौजूद था।
इस हमले में मारे गए Chinese वर्कर्स के नाम भी सामने आ चुके हैं। ली जुन, वू जुन जिन और ली जियाओ ने इस हमले में अपनी जान गंवाई है।
Chinese जो हैं उनको टारगेट किया गया है Karachi Pakistan के अंदर। कहा जाता है कि Chinese स्टाफ जो था वो port Qasim electric power company जो है उसके लोगों को लेके जाया जा रहा था कि रात कल 11 बजे जो है वो तकरीबन चार लोग जो है जिनकी जानें चली गई, जिनमें दो Chinese हैं।
अब Chinese ने Pakistan पे प्रेशर डालना शुरू कर दिया और उन्होंने कहा है कि पहली बात तो ये है कि जो एक तो कंडेम करते हैं, दूसरा इन्वेस्टिगेशन चाहिए और तीसरा हमें पनिशमेंट करें उन लोगों को।
अब सवाल उठता है कि Karachi में इतना बड़ा हमला आखिर किया किसने? किसने Karachi airport के ठीक बाहर Chinese वर्कर्स के कॉन्वॉय को टारगेट किया? तो आपको बता दूं कि इस हमले की जिम्मेदारी बीएलए यानी Balochistan Liberation Army ने ली।
Karachi में हमले के थोड़ी देर बाद बीएलए ने इसे अंजाम देने का क्लेम किया था। बीएलए के मीडिया सेल हक्काल ने एक तस्वीर भी जारी की है। इसमें दावा किया गया है Karachi airport blast को बीएलए के मजीद ब्रिगेड ने किया है और इसे अंजाम देने वाले का नाम है शाह फहद उर्फ आफ्ताब, यानी आफ्ताब ने ही विस्फोटकों से भरी गाड़ी को Chinese वर्कर्स की गाड़ी से टकरा दिया था।
दोस्तों, ऐसा पहली बार नहीं हुआ है जब Pakistan में चीन के वर्कर्स, इंजीनियर्स या किसी दूसरे अधिकारियों को टारगेट किया गया है। ऐसा पहली बार नहीं हुआ है कि Chinese Pakistan में पहली बार मारे गए हों। जब से सीपेक शुरू हुआ है तब से लगभग हर साल चीन के लोगों पर हमला हो रहा है और Chinese लोगों की जान जा रही है।
Karachi airport के पास हुए धमाके में तीन Chinese के मारे जाने के बाद Pakistan गवर्नमेंट ने फौरन Chinese लोगों की सिक्योरिटी के लिए 45 बिलियन पाकिस्तानी रुपए खर्च करने का ऐलान कर दिया है। लेकिन सवाल उठता है कि इससे होगा क्या? भाई पहले भी तो Pakistan ने चीन के लोगों की सुरक्षा के लिए अलग फोर्स बनाई, पैसे झोंके, लेकिन हमले तो लगातार हो ही रहे हैं। इससे पहले 26 मार्च को खैबर पख्तूनख्वा के बीशम में Chinese इंजीनियर्स और ऑफिसर्स के कॉन्वॉय को एक आत्मघाती हमले में उड़ा दिया गया था। इसमें पांच Chinese और एक पाकिस्तानी की जान चली गई थी। ये लोग दासू हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट पर काम कर रहे थे। 26 अप्रैल 2022 को Karachi यूनिवर्सिटी के कन्फ्यूशियस इंस्टीट्यूट में एक आत्मघाती हमले में तीन Chinese टीचर समेत चार लोग मारे गए थे। 20 अगस्त 2021 को ग्वादर में चीनी लोगों को ले जा रही एक बस को आत्मघाती बम से टारगेट किया गया। इस हमले में दो बच्चों की जान चली गई थी। हालांकि दावा किया गया था कि बस में सवार सभी Chinese सेफ थे। इससे पहले 14 जुलाई 2021 को खैबर पख्तूनख्वा के अपर कोहिस्तान में ठीक उसी तरह का हमला हुआ था जैसा इस साल बीशम में किया गया था। तब भी दासू हाइड्रो पावर प्लांट में काम कर रहे Chinese इंजीनियर्स और वर्कर्स को टारगेट किया गया था। उस हमले में नौ Chinese इंजीनियर्स की जान चली गई थी। 21 अप्रैल 2021 को क्वेटा में Chinese एम्बेसडर को टारगेट करने की कोशिश की गई थी। क्वेटा का एक लग्जरी होटल की कार पार्किंग में विस्फोटकों से भरी एक गाड़ी में जबरदस्त ब्लास्ट हुआ था। नॉन रोंग उस समय Pakistan में चीन के एम्बेसडर थे। जिस दिन ब्लास्ट हुआ उसी दिन रोंग को उस होटल में आना था, लेकिन वो प्रोग्राम कैंसिल हो गया था। Chinese एम्बेसडर तो इस हमले में बच गए थे, लेकिन पांच लोग इस धमाके की चपेट में आकर अपनी जान गंवा बैठे थे। इसी तरह नवंबर 2018 में Karachi के Chinese कौंसुलेट पर हमला किया गया था। इसके अलावा Pakistan में और भी कई बार Chinese nationals को टारगेट किया जा चुका है।
अब जो Chinese हैं उनको टारगेट करना किसका है?
जापान, जापानीज को, फॉरेन इन्वेस्टर को टारगेट करना है, उनको कोई शक प्रॉब्लम नहीं है। आज Chinese चले जाए वो कोई नया टारगेट ढूंढ लेंगे, वो हर एक वो, वो, वो कर लेंगे, ठीक है जी। अ, अब हमारा ये है कि इनकी बस बिजनेस रुकना चाहिए Pakistan के अंदर, ठीक है जी। और इसीलिए बीएलए जो Baloch Liberation Army है, ये स्पेसिफिकली Chinese को टारगेट करती है। Chinese प्रीमियर Pakistan आ रहे हैं ग्यारह साल बाद, प्राइम मिनिस्टर सुना है ग्यारह साल बाद Chinese प्राइम मिनिस्टर Pakistan आ रहे हैं। मुझे बात बताएं, आप उनको क्या मैसेज दे रहे हैं Chinese प्राइम मिनिस्टर को? यही मैसेज दे रहे हैं, ये मैसेज है Chinese वज़ीर आज़म के लिए।
इतना ही नहीं, पिछले महीने तेईस तारीख को ही Pakistan के स्वात में एक दो नहीं बल्कि दस से ज्यादा देशों के डिप्लोमेट्स के कॉन्वॉय पर जबरदस्त हमला हुआ था। गनीमत रही थी कि सारे डिप्लोमेट बाल बाल बच गए थे।
यानी Pakistan में फॉरेन डेलीगेट से लेकर फॉरेन इंजीनियर्स और वर्कर्स तक कोई सेफ नहीं। आप जानकर हैरान रह जाएंगे कि कल Karachi में जहां हमला हुआ वो हाई सिक्योरिटी जोन है। मैं आपको मैप के जरिए समझाता हूं कि क्यों यह हमला pakistani आर्मी और उसकी जो खुफिया एजेंसी है आईएसआई, उसके लिए शर्मिंदगी की एक और वजह बन गई। तो दोस्तों मैं आ गया अब अपनी सीट पर और यहां पर मैं आपको बताने वाला हूं कि जो Karachi में हमला हुआ है, जो बीएलए ने हमला किया है, वो हमला नंबर वन एजेंसी और नंबर वन आर्मी उसके ऊपर कितना बड़ा धब्बा है। और जब आप इस तस्वीर को देखेंगे ना, जो मेरी स्क्रीन पर ये तस्वीर दिख रही है आपको, ये जब मैं इसमें समझाऊंगा तो आपको ये बात समझ में आएगी कि मैं क्या बात कह रहा हूं और क्यों हम लोग हंसते हैं जब कोई पाकिस्तानी कहता है ना कि नंबर वन एजेंसी है, नंबर वन आर्मी है, तो ये सारी चीजें देखकर हमें हंसी आती है। अब चलिए जरा इस तस्वीर को देखिए। द बलूचिस्तान पोस्ट ने ये मैप बनाया है और इस मैप में वो जगह दिखाई है जहां पर हमला हुआ है। अब देखिए इस जगह पर हमला हुआ है। The BLA attack a Chinese delegation in the highly secured VIP protocol area. अब देखिए क्यों है ये वीआईपी प्रोटोकॉल। अब देखिए यहां पे आपको जिन्ना इंटरनेशनल एयरपोर्ट नजर आ रहा है, यहां पे आपको मालिर कैंटोनमेंट नजर आ रहा है, यहां पर आपको पीएनएस मेहरान नजर आ रहा है और ये फैसल एयरबेस है। मतलब ये नेवी का बेस, ये एयरफोर्स का बेस और ये जो है ये आर्मी का बेस। अब आप समझ रहे हैं। और ये जिन्ना इंटरनेशनल एयरपोर्ट, तो जिन्ना इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है वो Pakistan के सबसे बिजी एयरपोर्ट्स में से है, सबसे ज्यादा बिजी, मतलब वहां पर इंटरनेशनल फ्लाइट्स भी आती हैं, डोमेस्टिक फ्लाइट्स भी आती हैं। और 1924 में इसको ओपन किया गया था। 1924 में, मतलब जब ये भारत का हिस्सा था, तब ब्रिटिश India था, तब ये 1924 में किया गया। आज 100 साल हो गए हैं, 100 साल पुराना ये एयरपोर्ट है। और इसके बारे में एक और इंपॉर्टेंट बात बताता हूं कि जेआरडी टाटा जो थे उन्होंने एक मेडन प्लेन उड़ाया था, वो पस मोथ है, थ्री सीटर एयरक्राफ्ट होता था, उसमें मेल लेकर गए थे वो नाइनटीन फिफ्टी, सॉरी, 1932 में। तो ये वो एयरपोर्ट है। तो ये मैंने थोड़ा सा इसलिए बताया कि आपके ज्ञान में इजाफा हो जाए।
तो जिन्ना इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, मतलब हाईली सिक्योर इलाका है, एयरपोर्ट के आसपास सिक्योरिटी बड़ी टाइट होती है। मालिर कैंटोनमेंट यानी कि ये आर्मी का इलाका है और आर्मी का इलाका बहुत ज्यादा दूर नहीं है, कुछ किलोमीटर के फासले पर है। तो इससे आप समझ सकते हैं कि ये कितना हाईली सिक्योर्ड जोन है। इससे थोड़ी दूर पर अब एयरपोर्ट के ये आप देख लें कि इस हिस्से में था, अब एयरपोर्ट के इस हिस्से में आया तो यहां पर पीएनएस मेहरान है। पीएनएस मेहरान जो है वो नेवल स्टेशन है और ये headquarter of the naval aviation जो है, Pakistan नेवी की जो ब्रांच है नेवल एविएशन की, जैसे हमारी भी तो नेवल एविएशन है ना, उसका हेडक्वार्टर है ये पीएनएस मेहरान, आप समझिए। और यहां पर फिलहाल अभी 40 से ज्यादा मल्टी रोल एयरक्राफ्ट्स हैं इस पीएनएस मेहरान पर। इसके करीब है फैसल एयरबेस, ठीक है जी। तो ये, ये भी 1933 में बना था फैसल एयरबेस, जब India एक ही हुआ करता था और ये ब्रिटिश राज के अंडर आता था। और 1975 में पाकिस्तानियों ने इसका नाम जो है वो सऊदी अरब के किंग थे फैसल अल सऊद, उनका नाम था, तो उनके नाम पर इन्होंने नाम रख दिया सऊदियों को खुश करने के लिए कि भाई हम आपके नाम पर रखते हैं। अब चूंकि वो मुस्लिम उम्मा और ये सब जोड़ना था ना। मालिर कैंटोनमेंट जो है ये बेसिकली मिलिट्री बेस के तौर पर भी सर्व करता है और यहां पर रेसिडेंशियल एस्टेब्लिशमेंट्स हैं, मतलब जो आर्मी के लोग हैं वो यहां पर रहते हैं, स्कूल्स हैं, कॉलेजेस हैं। टोटल जो ये एरिया है मालिर कैंटोनमेंट का, ये करीब 42 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है। और यहां पर आप ये समझिए कि करीब करीब 1,80,000 लोग रहते हैं और इनमें से ज्यादातर जो हैं वो हैं रिटायर्ड, एक तो जो अभी मौजूदा सर्विंग है उनकी फैमिलीज और प्लस रिटायर्ड जो हैं फौज से वो भी लोग यहाँ पे रहते हैं, प्लस इसके अलावा ब्यूरोक्रेट्स भी रहते हैं। तो अब आप सोचिए कि इस मैप को देखने के बाद और जहां पे ये अटैक हुआ है, ये देखिए ये यहां पर ये जो दिखा रहे हैं यहां पे, यहां पर जो अटैक हुआ है ये सबसे सुरक्षित एरिया है। चारों तरफ इसके मिलिट्री, एयरफोर्स, नेवी और एयरपोर्ट, इन सब के बीच में अटैक हुआ है। तो अब आप समझ रहे हैं कि जब हम हंसते हैं ये कहते हुए कि ये पाकिस्तानी कितने बड़े बेवकूफ हैं कि नंबर वन आर्मी है, नंबर वन एजेंसी है, तो number one army, number one agency और नंबर वन के एरिया में आप समझ रहे हैं बीएलए वालों ने इस चीज को अंजाम दिया। तो आप ये समझिए कि बीएलए की पहुंच कहां तक है। अगर बीएलए चाहे, उसके फ्रीडम फाइटर्स चाहें, तो सोचिए कहां अटैक कर सकते हैं। उनके घर में घुसकर अटैक किया है, घर में घुसकर। ये आप एरिया मैंने आपको दिखाया, समझाया, एक तरफ highly secured area, VIP area, पूरा प्रोटोकॉल फॉलो होता है इस एरिया में, परिंदा भी पर नहीं मार सकता इस हद दर्जे की सिक्योरिटी। लेकिन बीएलए वाले जो फ्रीडम फाइटर्स हैं वो घुस गए लेकिन कोई पाकिस्तानी ये सवाल अपनी आर्मी से, अपनी एयरफोर्स से, अपनी पुलिस से, अपनी एजेंसी से नहीं पूछेगा कि तुम लोगों के घर में घुसकर अटैक होता है और तुम लोग कुछ नहीं कर पाए उसको रोकने के लिए। और वो भी चीनियों की मूवमेंट पर नजर थी उनकी, उनके आने जाने का सब पता था उन्हें। आप सोचिए कितना एक्यूरेट इंफॉर्मेशन थी उनके पास। तो ये पूरा मैंने आपको मामला समझाया। उम्मीद करता हूं कि इससे आपको बहुत कुछ समझ में आ गया होगा कि क्यों Pakistan एक फेल्ड स्टेट बनता जा रहा है और फेल हो चुका है वो हर मोर्चे पर, चाहे वो सिक्योरिटी हो, चाहे वो सोशली हो, चाहे वो इकोनॉमिकली हो, हर नजरिए से फेल है। अब आप ये सोचिए कि जिस Pakistan में इतने हाई सिक्योरिटी जोन में भी लोग सेफ नहीं हैं, कॉन्वॉय सेफ नहीं है, इतनी सुरक्षा के बीच चलने वाले Chinese वर्कर्स के कॉन्वॉय को इतनी आसानी से निशाना बना लिया जाता है, वहां ये Pakistan एक हफ्ते बाद एससीओ का समिट कराने जा रहा है, वहां ये Pakistan चैंपियंस ट्रॉफी करने जा रहा है, कराने जा रहा है, उसको होस्ट कर रहा है। Pakistan में आतंकवाद के जो हालात हैं वो बेहद खतरनाक हो चुके हैं। ना तो पाकिस्तानी एयर बेसेस सेफ हैं, ना पाकिस्तानी मिलिट्री और नेवल बेस सेफ हैं। हमलावरों को जब चाहे तब मौका मिल जाता है हमला करने का, वो जब चाहें जिसे टारगेट कर सकते हैं। अब ऐसी सिचुएशन में अगर एससीओ के समिट या चैंपियंस ट्रॉफी के दौरान कोई हमला हो जाता है तो फिर क्या होगा, कौन जिम्मेदारी लेगा भाई? भाई चीन के राष्ट्रपति Jinping को तो बस Pakistan में चल रहे चीन के प्रोजेक्ट्स की पड़ी है। उसे अगर अपने लोगों की जान की जरा भी परवाह होती, जरा भी Jinping अपने लोग जैसे जिस तरह से मारे जा रहे Pakistan में लगातार, उसके बारे में वो सोचता, उनके घर वालों के बारे में सोचता, तो Pakistan के कान उमेट चुका होता वो। लेकिन हर बार की तरह इस बार भी उसने कड़ी कार्रवाई करने और दोषियों को सजा देने की मांग करके अपनी जिम्मेदारी पूरी कर ली। लेकिन दूसरे देशों को तो सोचना चाहिए, अपने नागरिकों की सेफ्टी, अपने डिप्लोमेट्स और अपने स्पोर्ट्स पर्सन की सेफ्टी, उसको कंसर्न को देखकर ही Pakistan में कदम रखने चाहिए। अब देखिए क्या होता है। मेरे हिसाब से तो एससीओ और चैंपियंस ट्रॉफी दोनों कैंसिल कर देने चाहिए। आप बताइए कमेंट में, हाँ या ना। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करिए, अपनी राय दीजिए। और जिन दोस्तों ने अभी तक Defence Detective को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकॉन जरूर प्रेस करिएगा, जिससे हमारे द्वारा अपलोड किए गए हर वीडियो की जानकारी आप तक फौरन पहुंचे। जल्द मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद। तो अगर आप चाहते हैं मुझसे बात करना, मुझसे कोई सवाल पूछना, तो Fancall पर आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं। Fancall में ये सुविधा है कि आप अपने हिसाब से वहां पर जाकर टाइम स्लॉट बुक कर सकते हैं कि आपको फलाने दिन मुझसे बात करनी है, फलाने टाइम पे मुझसे बात करनी है। लेकिन ये भी बता दूं कि ये पेड सर्विस है।